जय माई की। राजेंद्र सिंह जी बिहार से पूछ रहे हैं कि कई वर्षों से मां बगलामुखी की साधना कर रहा हूं, जीवन में चारों ओर शत्रुओं से पीड़ित हूं। पहले एक दो काम साधना से हो जाते थे, किंतु अब एक भी काम नहीं होता। आर्थिक तंगी भी बहुत है। मैं माँ के प्रति पूरा समर्पित हूँ, पर अब मेरा विश्वास उठता जा रहा है, क्या करूं? राजेंद्र सिंह जी, कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि आप ये सोचते हैं कि माँ बगलामुखी जैसी दिव्य शक्ति आपके कुछ लाख जप करने से आपके बगल में खड़ी हुई है और आपको ऐसा लगता है कि मैंने तो बहुत सी साधना माई की की हुई है, अतः मैं अभी कहूँगा कि मेरा कोई शत्रु है और तू उसे जाकर के तुरंत दंड दे, पीड़ित कर, तो वह दौड़ करके जाएगी और आपके शत्रु के सर में एक मुदगर मारेगी और फिर वापस आ जाएगी। फिर कुछ समय बाद आपको लगेगा कि कोई दूसरा शत्रु मुझे पीड़ित कर रहा है, मेरा कोई रिश्तेदार है या मेरा कोई बॉस है जो मुझे बहुत परेशान कर रहा है, और आप कुछ और जप करेंगे और फिर माई से कहेंगे कि अब उसे जाकर भी दंडित करो, और वो दौड़ करके जाएगी और अपना एक वज्र उसमें मारेगी और फिर पुनः वापस आ जाएगी उसे समाप्त करके। फिर आपको लगेगा कि आपकी पत्नी आपसे बहुत झगड़ती है, उसकी जीभ बहुत ज़्यादा तेज चलती है, तो आप माई से प्रार्थना करने लगेंगे कि उसकी जिह्वा का स्तंभन कर दो, तो वो अभी जाकर के उसकी जीभ को पकड़ लेगी।
फिर आपको लगेगा कि कोई और शत्रु, कोई पड़ोसी आपको परेशान कर रहा है, तो आप उसके लिए कुछ लाख जप करेंगे, एक सवा लाख जप, और फिर माई से प्रार्थना करेंगे कि अब तू इसे भी संभाल, और वो फिर वहां जाकर के उसको भी नष्ट कर देगी। आप जानते भी हैं, आप समझते भी हैं कि मां बगलामुखी क्या है। आपको ज्ञान भी है कि आप जिनकी बात कर रहे हैं वो दिव्य शक्ति है क्या, जिसके बारे में कहा गया है नहीं तब आदि मध्य अवसाना, अमित प्रभाव वेद नहीं जाना। इनके प्रभाव को वेद भी नहीं गा पाता, वह भी अपनी असमर्थता प्रकट करता है। जिनका आदि मध्य और अंत का किसी को पता ही नहीं है, जिनकी आराधना त्रिदेव कर रहे हैं, जिनकी आराधना जब आवश्यकता भगवान विष्णु को होती है तो वह भी हरिद्रा सरोवर में पानी में आधे खड़े होकर के जिनकी आराधना और तपस्या में संलग्न हो जाते हैं, वह दिव्य शक्ति दौड़ करके आपके मनगढ़ंत सारे शत्रुओं पर हमला बोल देगी, उन्हें नष्ट कर देगी। ऐसी बचकानी बातें आपके दिमाग में कैसे आ सकती हैं? आपको लगता है कि आप ही एक ऐसे विशिष्ट व्यक्ति हैं, आप ही एक सत्य का ऐसा दीप हैं जिसे बुझाने के लिए सारी दुनिया आपकी शत्रु बनी हुई है। और फिर आप साधना के माध्यम से ये भी चाहते हैं कि मां बगलामुखी उन सारे शत्रुओं को आपके लिए नष्ट कर दे। अरे थोड़ा सा विचार तो करिए कि इतनी दौड़ भाग तो आपके कहने पर आपका पालतू कुत्ता भी नहीं करेगा, वह भी आपके प्रत्येक आदेश पर दौड़ करके किसी को काटने के लिए आतुर नहीं हो जाएगा। वह भी ये देखेगा कि उसका वास्तविक शत्रु कौन है, उसे कौन अच्छा लगता है, कौन बुरा लगता है। फिर ये तो जगत जननी है, इनके लिए तो सभी समान हैं। और आपकी इस विक्षिप्त मानसिकता को वह कैसे स्वीकार करके, कैसे इसे अंगीकार करके आपके कहने पर आपके आदेश का परिपालन करने के लिए आतुर हो सकती है। आपको लगता है कि मैं यदि माँ के प्रति समर्पित हो जाऊंगा तो मेरी जो भी भोग विलासतापूर्ण जीवन है, जो भी भोग विलास की सामग्री है, वो सभी सुरक्षित हो जाएगी। क्या यही आपका समर्पण है?
और यदि यही आपका समर्पण है तो यह कैसी भक्ति है, यह कैसी साधना है? भक्ति का मार्ग तो ये नहीं कहता, भक्ति का मार्ग तो कुछ और ही कहता है। भक्ति का मार्ग तो यह कहता है, जब लग नाता जगत का तब लग भगति न होए, नाता तोड़े हरि भजे भगत कहावे सोए। जब तक आपका संबंध लौकिक है, जब तक आपका संबंध देह के स्तर का है, जब तक आप देही हैं, जब तक आपके सारे संबंध देह से प्रारंभ होकर के देह पर ही समाप्त हो जाते हैं, तब तक आप भक्ति के साधना के मार्ग का स्पर्श भी नहीं कर सकते। और जो भक्त हैं उन्हें सुख और दुख की चिंता नहीं होती, बल्कि मैं बिल्कुल साफ और सहज भाषा में कहूं तो उनके जीवन में दुख ही उनका भाग्य बन जाता है। कबीर साहब ने कहा भी है, सुखिया सब संसार है खावे और सोए, दुखिया दास कबीर है जागे और रोए। ऐसे संतों से आपको सीखना चाहिए कि जीवन में सुख दुख के लिए आराधना साधना भक्ति का मार्ग नहीं होता। भक्ति का मार्ग तो केवल इसलिए होता है क्योंकि भक्त के पास इससे ज्यादा प्रिय और कोई मार्ग होता ही नहीं है। तो समर्पण का वास्तविक अर्थ समझिए, समर्पण का वास्तविक मूल्य समझिए। समर्पण का वास्तविक अर्थ तो उस तरह से है जैसे नदी में देवताओं पर चढ़ाए हुए पुष्पों का विसर्जन कर दिया जाता है और फिर यह नहीं देखा जाता कि वे कहाँ जाएंगे, उनकी स्थिति क्या होगी, वे किस धारा में किस जगह बह करके पहुंच जाएंगे। बस वे तो नदी के हो गए और फिर नदी उन्हें जहां ले जाना चाहे वहां ले जाए। उसी तरह से साधक का जीवन भी होता है। वह जब माँ के चरणों में स्वयं को समर्पित कर देता है तो फिर उसका अपना कुछ भी नहीं रहता। जो कुछ होता है, जैसा भी होता है, वो सब माई की कृपा से उसकी मर्जी पर आधारित होता है। पर इतना अवश्य होता है कि जो भी होता है उससे ज्यादा शुभ, उससे ज्यादा अच्छा उसके जीवन में कभी न हो सकता है और ना ही ऐसा कभी कुछ होता हुआ सुनाई दिया है। आशा करता हूं आपकी समझ में कुछ तो अवश्य आया होगा।
आचार्य जी द्वारा कही गई यह सभी बातें आप कहाँ तक कितनी समझ पाए यह तो हम शायद नहीं जानते, किंतु इतना अवश्य समझ सकते हैं कि आपके मन में यह प्रश्न बार-बार आ रहा होगा कि यदि कोई साधक लौकिक इच्छाओं के वशीभूत होकर साधना ना करे, अर्थात सकाम साधना ना करे, तो उसकी सभी लौकिक अभिलाषाओं और इच्छाओं की पूर्ति किस तरह होगी। यहाँ मैं अत्यंत संक्षिप्त में आपसे यही कहूँगी कि जिस तरह से आप स्नान तो शरीर की शुद्धि के लिए ही करते हैं, परंतु स्नान करते समय और स्नान के बाद भी आपको शीतलता का अनुभव अनायास होता ही रहता है। उसी तरह साधना लौकिक इच्छाओं के लिए नहीं, माई की कृपा प्राप्ति के लिए ही की जाती है। परंतु यह माई का कृपा प्रसाद है कि माई की साधना से जीवन समस्त ऐश्वर्यों से परिपूर्ण हो ही जाता है। यही उनकी साधना की परम उपलब्धि भी है। जय माई की।